नमस्ते दोस्तों,
नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पंडित ब्रोज में।
पंडित ब्रोज में। जैसा कि दोस्तों आपको पता कि हम आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग और लाजवाब वीडियो लाते हैं दोस्तों। ऐसी ही एक वीडियो है दोस्तों, और इस वीडियो का टाइटल है Kya Muslim Ke Sath Galat Ho Raha Hai बाय vikas divyakirti Sir.
हाँ दोस्तों, जो ये vikas divyakirti है सर, आपने इनके बारे में बहुत ही सुना होगा, जो कि ias ऑफिसर की ट्रेनिंग देते हैं।
हाँ
इनका कोचिंग सेंटर दिल्ली में बहुत बड़ा, और ये बहुत ही माने जाने टीचर माने जाते हैं यहाँ, क्योंकि आप भी जब भी देखो सरकारी आप upsc की तैयारी कर रहे हैं तो इनका नाम आपने सुना होगा, या, या फिर आपने यूट्यूब पे भी आपने बहुत ही सर्च करा होगा, या फिर यूट्यूब पे इनकी बहुत सारी वीडियो देखी कि बहुत ही अच्छे सर माने जाते हैं जो कि ias ऑफिसर या ips ऑफिसर बनाते हैं।
हाँ, और दोस्तों जो इस वीडियो का टाइटल है कि Kya Muslim Ke Sath Galat Ho Raha Hai, मतलब ऐसी क्या वजह, क्या टॉपिक रहा है इन सर का कि क्योंकि दोस्तों जो ये सर है काफ़ी मतलब एक तरह से लॉजिकली सर और काफ़ी अच्छी बातें करते हैं। तो दोस्तों देखते हैं कि आज की वीडियो पे ये ऐसा क्या हमें बोलने वाले हैं।
हाँ, क्योंकि दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गया। हमारा, हमारा जो मोटिव था इस वीडियो को लेके, इस पर रिएक्शन करने का, वो यही था कि ये जो सर थे वो इतना मतलब कि क्यों बोल रहे हैं ये बात, या उन्होंने बोली है या नहीं बोली वो तो वीडियो में ही पता चलेगा।
और दोस्तों आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।
चलो दोस्तों, बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं। Let's start.
Let's start.
कोई muslim बच्चा जनरली इस भाव से देखता है कि नहीं ये गलत हो रहा है हमारे साथ, और कई हिंदू बच्चे इस भाव से देखते हैं कि एकदम सही और होना चाहिए और होना चाहिए। स्टडी करने के बाद मामला ठीक लगेगा तो मैं कहूँगा हाँ ये ठीक है, गलत होगा तो बोलूँगा गलत है, पहले क्यों फैसला करूँ। बहुत रोचक बात है, यूनिवर्सिटीज में टीचर्स बटे हुए हैं कि ये मार्क्सवादी है, ये भाजपाई है। जैसे हमारा समाज इस समय बहुत सारे सामाजिक राजनीतिक मुद्दों से घिरा हुआ है। जैसे एक मुद्दा कुछ दिन पहले आया जो हिजाब का मुद्दा, जिसको हम कहते हैं, कर्नाटक से एक डिबेट उठी हिजाब की। फिर एक मुद्दा आजकल चल रहा है यूनिफॉर्म सिविल कोड का, जो कि हो सकता है कि जल्दी ही किसी रूप में हमारे सामने आए। फिर पॉपुलेशन बिल के बारे में बात चलती है आजकल, उत्तर प्रदेश में आया भी था और अभी कुछ और राज्यों में आने की बात है, शायद सेंटर में भी आए। एक मुद्दा पिछले कुछ दिनों से कन्वर्जन का आप सुन रहे होंगे, धर्मांतरण का, लव जिहाद का मुद्दा सुन रहे होंगे। सारे मुद्दे हमारे सामने आते रहते हैं। किसी टॉपिक पर बात करने से पहले देखना जरूरी है कि हम पहले से फैसला ले तो नहीं चुके हैं। और सबसे बड़ी दिक्कत हमारे समाज की है कि फैसले पहले हो चुके हैं, विचार बाद में होता है। सही प्रोसेस तो ये है कि पहले विचार हो फिर फैसला हो, पर फैसला पहले होता है। मैंने क्लासेस में भी देखा और मैंने पाया कि हिजाब की बात आते ही कोई muslim बच्चा जनरली इस भाव से देखता है कि नहीं ये गलत हो रहा है हमारे साथ, और कई हिंदू बच्चे इस भाव से देखते हैं कि एकदम सही और होना चाहिए और होना चाहिए। और मजे की बात है कि टॉपिक क्या है ना इसको पता ना उसको पता है।
कर्नाटक हाई कोर्ट का जजमेंट क्या है 128 पेज का, ना इसने पढ़ा ना उसने पढ़ा। कर्नाटक सरकार का क्या डायरेक्शन आया था, रूल क्या था, ना इसने पढ़ा ना उसने पढ़ा। और फैसले का एग्जैक्ट मतलब क्या है किसी को नहीं पता। पर हम टॉपिक शुरू होने से पहले ही राय बना के चलते हैं। ई एच कार एक बड़े अच्छे विद्वान हुए हिस्ट्री में, उनकी एक किताब है बड़ी अच्छी, हिस्ट्री इतिहास क्या है, व्हाट इज हिस्ट्री, बड़ी अच्छी किताब है। उन्होंने साबित किया कि हिस्ट्री के बारे में आप कुछ भी कह लीजिए, कितने फैक्ट्स हैं, इतने प्रमाण हैं, सब बेकार की बातें हैं। अंततः इतिहासकार के दिमाग में जो बैठा हुआ है वो साबित वही करता है। इसलिए मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन लिखेंगे तो आप आएंगे सबके निर्णय लगभग एक जैसे आते हैं, और जो नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस हैं उनके फैसले एक जैसे आते हैं हमेशा। किसी हिस्टोरिकल फिगर को लेकर सोच लीजिए, अकबर की बात कर लीजिए, औरंगजेब की बात कर लीजिए, एक धारा के फैसले हमेशा एक से आएंगे, दूसरी धारा के फैसले हमेशा एक से आएंगे। ऐसी माइंडसेट से अगर हम चलेंगे, और हमारी यूनिवर्सिटीज़ में भी तो यही होता है, बहुत रोचक बात है, यूनिवर्सिटीज़ में टीचर्स बटे हुए हैं कि ये मार्क्सवादी है, ये भाजपाई है। और मैं सोचता हूं कि जो आदमी देश को पढ़ाने की जिम्मेदारी संभालता है यूनिवर्सिटी में, वो एक विचारधारा से बंध कर चीज़ों को देखने का आदी कैसे हो सकता है? उसके अंदर इतना वैचारिक साहस क्यों नहीं है कि किसी मुद्दे पर मेरी विचारधारा से बेहतर राय किसी और विचारधारा की भी हो सकती है? ये साहस क्यों नहीं है? और इसलिए जो बात यूनिवर्सिटीज तक में मिस होती है तो समाज में तो कहां से आएगी? विश्वविद्यालय का तो काम है समाज को सही दिशा देना, वही नहीं है तो समाज में कहां से आएगी? पहले कोशिश कीजिए न्यूट्रल होने की, तटस्थ होने की, कि मुद्दे को समझने से पहले ना मैं इस तरफ हूं ना मैं उस तरफ हूं। हिजाब की बात है, मुझे नहीं पता, मैं पहले स्टडी करूंगा पूरा, स्टडी करने के बाद मामला ठीक लगेगा तो मैं कहूंगा हाँ ये ठीक है, गलत होगा तो बोलूंगा गलत है, पहले क्यों फैसला करूं? ये तो बहुत बेसिक सी बात है।
दोस्तों हमने वीडियो देखी और वीडियो देख के जो हमें समझ में आया वीडियो में जो vikas divyakirti हैं, जो कि माने जाने टीचर हैं, जो upsc के, जो upsc की teaching देते हैं, कोचिंग देते हैं, तो उनका कहना इस टॉपिक में मारने मतलब कि समझाने का ये वीडियो काफ़ी अच्छा पर्पज़ था कि उन्होंने एक मुद्दा ले लिया, जैसे कि हिंदू और एक मुसलमान का, कि वो बताना चाहते हैं कि आप कुछ भी कोई एक कानून पेश होता है कि कोर्ट में, जिससे कि आप देखते हैं कि उस पक्ष के ऊपर वो कानून लागू हो रहा तो आप कहते हैं कि नहीं सही लागू हुआ है, वो पक्ष कहता है कि मतलब गलत हुआ, तो आप किसी का निर्णय ना लिए, कोई भी फैसला ना ले, मतलब कि पहले आप देख लें कि उसके पीछे की असली वजह है क्या।
हम्म।
हमें तो वजह का पता नहीं है और हम दोस्तों आपस में लड़ पड़ रहे हैं।
हाँ दोस्तों, इस वीडियो में यही काफ़ी अच्छी बात बताई कि दोस्तों कोई भी बात अगर हम बिना जाने ही हम उस पर कुछ राय लेते हैं तो दोस्तों काफ़ी गलत बात है। क्योंकि दोस्तों और आज का माइंड सेट भी ऐसा हो गया कि कुछ भी कुछ हो रहा हो हम बिना सोचे पहले ही उसका जो मन विचार अपने में पहले ही बना लेते हैं, हाँ दोस्तों ये सही है और ये गलत है। तो दोस्तों ये ऐसा हमें नहीं करना चाहिए, पहले हमें पूरी बात सुननी चाहिए, फिर हमें सबकी मतलब राय देखनी चाहिए कि क्या अच्छा है, तो कभी हमें जब भी हमें उस पर विचार करना चाहिए।
हाँ, जहाँ तक रही जो ये जो उन्होंने बातें बोली, हिजाब की बोली, जो ये सी डबल ए की बात बोली, जो अब आने वाला है यूनिवर्सल जो कोड आने वाला है, तो उसकी जो बताया जाए वो सब जो कानून है वो कोर्ट में पेश होते हैं दोस्तों, उसमें सबूत होते हैं, उसमें सबूत लगते हैं, जब जाके कोर्ट कोई फैसला सुनाता है।
हम्म। हम्म। हम्म, हाँ। हम्म।
ऐसे कोई फैसला कोर्ट कभी भी आप कोर्ट में भी कभी देखा होगा कि आप कोर्ट सबूत मांगता है, और सबूत ऐसे वैसे सबूत होते हैं कि सबूत वो मांगता है तब जाके कोई कानून पेश आते हैं, जिससे कि जो भी कानून आपको और उसको पूरा करना पड़ता है। तो उसको आप पहले जानते हैं कि हाँ कि दोस्तों लोग तो यूँ कह रहे हैं कि इस कानून कानून से यूँ हो जाएगा, यूँ हो जाएगा, मगर आपने तो उसके पीछे का कोई आप उसके कुछ सोल्यूशन तो जानते नहीं कि पीछे हो क्या रहा है, नहीं हो रहा है।
हम्म।
दो लोग आपसे आके बोल देते हैं तो आप उसके बाद तो पैकिंग कर लेते हैं, ना कि अपना पक्ष जाने हुए अपनी समझी सोच नहीं जानते कि हाँ इस सोच इसके कारण क्या होने का या नहीं होगा।
हाँ तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो, आपको पसंद है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।
और दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ पे बनाएं। नमस्ते दोस्तों।
नमस्ते दोस्तों।